नमस्कार प्रिय शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालयी शिक्षा परिषद की ओर से यह आयोजित यह कार्यक्रम भारतीय ज्ञान परंपरा के अंतर्गत उच्चतर माध्यमिक पाठ्यक्रम के अंतर्गत जो संस्कृत साहित्य है उसमें सुखनासोपदेश का जो पाठ है यौवन स्वभाव, उसके विषय में हम चर्चा कर रहे थे। पिछले पाठ में हमने देखा कि ये जो यौवन स्वभाव है उसके विषय में कैसे बाणभट्ट अपने जो सुखनास मंत्री हैं उसके द्वारा युवा अवस्था का वर्णन किस प्रकार करवा रहे हैं। आगे वह अभी तक उन्होंने बताया कि जो युवा अवस्था है उसमें जो होने वाले जो नुकसान हैं, जो व्यक्ति का जो सोच होती है, युवा अवस्था आते ही जो युवा में जो जोश होता है, जो विषय भोग की जो मृग तृष्णा होती है, उस मृग तृष्णा से हटने के लिए, उससे निवृत्ति के लिए कैसे एक राजा को होना चाहिए और किस प्रकार उनसे वह दूर हो सकता है और कैसी वह मृग तृष्णा होती है, इसके विषय में आगे बात करेंगे हम इस द्वितीय भाग में। इंद्रिय हरिण हारिणी च सततम अति दूरंतेयम उपभोग मृग तृष्णिका नव यौवन कषायितात्मनश्च सलिला नीव तान्येव विषय स्वरूपाण्य आद्यम आनानि मधुरतराणि आपतन्ति मनसः नाशयति च दिङ्मोह इवोन्मार्ग प्रवर्तकः पुरुषम अत्यासंगो विषयेषु। यह इंद्रिय रूपी हरिणों को जो हरण करने वाली है, ये जो इंद्रिय रूपी जो हरिण है, हमारी जो इंद्रियां हैं, जो विषय भोग में या विषय में जो लिप्त रहते हैं, सांसारिक जो विषय हैं, जो काम वासना है, लक्ष्मी का जो मद है, ऐश्वर्य का जो तिमिरांधत्व है, या ऐश्वर्य भोगने के लिए जो हम जो हमारी मृग तृष्णाएँ हैं, तो उसको यह कितने बुरे परिणामों वाली है। यह नव यौवन की जो मृग तृष्णा है, यह कितने बुरे प्रभाव हमारे ऊपर डालती है, उसके विषय में यह बता रहे हैं। मृग तृष्णा सामान्यतः मृग तृष्णा वह होती है जैसे कि दूर रेगिस्तानों में जब दूर से कहीं बालू चमकती है तो जो मृग होता है बहुत प्यासा होता है, तो वो जो बालू चमकती है उसको लगता है कि वो जल है, वह उसकी दूर में वहाँ तक जाता है, फिर वही चमक उसको बहुत आगे दिखती है। इस तरीके से वह आगे जाते जाते वह ख़त्म हो जाता है, वह प्राण त्याग देता है, लेकिन उसको पानी कहीं दूर नज़र नहीं आता है। तो यही मृग तृष्णा है। यह जो इंद्रिय रूपी जो हरिण है, ये जो हरिणों को हरने वाली है, ये जो हमारी इंद्रियां हैं विषय भोग में जो लिप्त रहने वाली हैं, उनको कैसे दूर यह करती है, ये जो नव यौवन है कैसे इसको ख़त्म कर देता है, उसके विषय में बता रहे हैं। विषय स्वरूपी आद्यमानानि मधुर ताराण्य मनसा, जो विषय स्वरूप हैं, जो विषय भोग हैं, वह वैसे ही होते हैं जैसे नवा यौवन में, नव युवा अवस्था में जब व्यक्ति है तो उसको जो मन है वो कसेला रहता है, उसका जो मन है वो तो उसमें कषायपन रहता है। कषायपन से तात्पर्य है कि जैसे आंवला खाने के बाद जो मुंह में स्वाद आता है उसे कसेलापन या कसेला जो स्वाद होता है, कसेली जो जीभ होती है उसे हम कसेला कहते हैं। तो वह जो कसेलापन है, व्यक्ति नव युवा अवस्था में जो वो कसेलापन आया है उसके मन में, तो वह उसको वैसे ही अधिक मीठा लगता है जैसे धन, मद, स्त्री आदि उसको जो है बहुत मीठी लगने लगती हैं, क्योंकि उसका जो नवयौवन है नवयौवन है वह कषाय युक्त है। तो जैसे ही कषाय युक्त किसी वस्तु या किसी पदार्थ को खाने के बाद हमें पानी बहुत मीठा लगता है, जो सामान्य पानी है, अगर हम आंवला खाते हैं तो उसके बाद हम सामान्य पानी भी पिएँ तो वह भी हमें मीठा लगता है, यद्यपि वह पानी मीठा नहीं है। तो वैसे ही यह नव युवा अवस्था है। तो ये जो कषायपन हमारे अंदर रहता है, तो वह जब विषय भोग रूप हमें मिलते हैं तो वह वैसे ही अधिक मीठे लगने लगते हैं जैसे यह जवानी में, जैसे आंवला खाने के बाद हमें पानी मीठा लगता है। नाशयति च दिङ्मोह इवान मार्ग प्रवर्तकः पुरुषम अत्यसंगो विषयेषु। ये जो दिंगमोह होता है, दिंगमोह का तात्पर्य है कि जब हम किसी जंगल में या किसी ऐसे घने जंगल में या किसी पार्क में, बहुत बड़े पार्क में हम चले गए हैं और हम बीच कहीं हैं जहाँ चारों तरफ पेड़ हैं और अनेक रास्ते हमें दिखते हैं, तो वहाँ दिशा भ्रम हो जाता है। हमें जाना है पूर्व की पूर्व की तरफ, हम चलते हैं पश्चिम की ओर, हमें वहाँ मार्ग का पता नहीं चलता है, हम भूल जाते हैं कि हमें किस मार्ग पर चलना चाहिए। तो वैसा ही यह जवानी का जो मार्ग है वह भी हमें कुमार्ग पर ले चलता है, हमें सन्मार्ग की ओर प्रेरित नहीं करता है, क्योंकि यह भी इसी दिंगमोह की तरह हमें भी दूर ले जाता है। इसमें आने वाले जो सामासिक पद हैं, शास्त्र जल प्रक्षालन निर्मला, शास्त्रमेव जलम शास्त्र जलम इति कर्मधारय समासः, तेन प्रक्षालनम शास्त्र जल प्रक्षालनम इति तृतीय तत्पुरुष समासः, शास्त्र जल प्रक्षालनेन निर्मला शास्त्र जल प्रक्षालन निर्मला इति तृतीय तत्पुरुष समासः। दूसरा है अनुचित धवल धवलता, न उज्जिता अनुचिता इति नय पुरुष तत्पुरुष समासः, अनुचित धवलता यया सा अनुचित धवलता इति तृतीय तत्पुरुष समासः। नव यौवन कषायितात्मनः नव यौवन कषायिता नव यौवन कषायिता इति तृतीय तत्पुरुष समासः। नव यौवन आत्मा यस्य सा नव यौवन कषायितात्मा इति बहुव्रीहि समासः, तस्य च नव यौवन समासः। इसमें कुछ संधि पद आए हैं, जैसे अमानुष शक्तित्वं च आया था पिछले भाग में, तो अमानुषम शक्तित्वम, अमानुष शक्तित्वं च खलु अनर्थ परंपरा, खलु अनर्थ परंपरा यहाँ पर यण संधि है। एक एकम अपि एषाम, एक एकम अपि एषाम। इसमें कुछ अलंकार विमर्श था, जो गर्भे सर्वोत्तम इत्यादि वाक्य हमने पिछले भाग में देखे थे, उसका जो अलंकार विमर्श है वह एक बार देख लेते हैं, जिसमें साहित्य दर्पण के अनुसार बताया गया है कि अभेदेनाभिधा हेतुर हेतु हेतुमता सहा इति।
शास्त्र जल प्रक्षालन निर्मला अपि कालुष्यम उपयाति इत्यत्र शास्त्रमेव जलमिति शास्त्र जलयोः साक्षाद एक रूप्य कथनाद रूपकम तल्लक्षणे दर्पणे। दर्पणकार ने इसका लक्षण किया है, रूपकम रूपितारोपाद विषये निरपन्नवे इति। शास्त्र जल प्रक्षालन निर्मले अपि कालुष्यम उपयाति विरुद्धमिव प्रतीयते च विरोधालंकार। तस्य लक्षणं विरुद्धमिव भासते विरोधः इति रूपक विरोधालंकारयोः अंगांगी भावेन सत्वात् संकरालंकारः। नवयौवन कषायितात्मा सला सलिलानीव तान्यव विषयस्वरूपाणि इत्यत्र उपमेयेन विषयस्वरूपाणि इत्यनेन उपमानस्य सलिलानि इत्यस्य अवयधर्मस्य साम्यात् कथनात् उपमालङ्कारः। तल्लक्षणं दर्पणे साम्यं वाच्यमवे धर्म्यं वाक्ये मा उपमा इति द्वयोः। तो इस प्रकार शुकनास ने चंद्रापीड़ को बताया है कि किस प्रकार की यह युवावस्था है, कैसे लक्ष्मी का मद है, कैसे उस पर वह चढ़ जाता है, वह जो मृग तृष्णिका है, यह सब कुछ यह युवा अवस्था में होता है। फिर भी मैं आपको उपदेश दे रहा हूँ। भवादृशा एवं भवन्ति भाजनानि उपदेशानाम, कि आप जैसे ही योग्य होते हैं, आप जैसे ही लोग होते हैं जो उपदेश को ग्रहण करते हैं। तो उपदेशक और उपदेश सुनने वाला दोनों योग्य होने चाहिए। अगर गुरु उपदेश दे रहा है तो शिष्य में भी वह उपयोगिता होनी चाहिए कि वह उपदेश को ग्रहण कर सके। यदि हम किसी को कहें और एक कान से सुने दूसरे कान से अगर उसको उड़ा दे तो वह उपदेश उचित नहीं होता है, वह उपदेश फालतू में व्यर्थ चला जाता है। तो कहते हैं अपगत मले ही मनसी स्फटिक मणाविव रजनीकर गभस्तयोः विशंति सुखेन उपदेश गुणाः। अपगत मले ही जो उनका मन है, जैसे स्फटिक मणाविव रजनीकर गभस्तयोः विशंति, जो स्फटिक होते हैं वह बिल्कुल स्वच्छ होते हैं, साफ होते हैं, जिसमें रजनीकर गभस्तयोः, रजनीकर की जो चांद है उसकी जो किरणें हैं बिल्कुल आर पार कर जाती हैं। जिस प्रकार स्फटिक मणि में वह चंद्रमा की किरणें आर पार होती हैं, वैसे ही आप जैसे शिष्य, आप जैसे शिष्यों के पास जब उपदेश जाता है तो वह भी सुख से उपदेश उसके पास पहुंच जाता है। क्योंकि जिस प्रकार चंद्रमा का उन्होंने यहाँ पर उसका उदाहरण दिया है कि जैसे चंद्रमा वो चला जाता है, चंद्रमा में चंद्रमा की किरणें जैसे स्फटिक मणि में आर पार हो जाती हैं, वैसे ही गुरु का उपदेश आप जैसे शिष्यों के कान में सुख से पहुंच जाता है। गुरुवचन अमलमपि सलिलमिव महदम उपजनयति श्रवण स्थितम शूलम अभव्यस्य। गुरुवचनम अमलमपि, जबकि गुरुवचन अमलमपि होता है, गुरुवचन मल रहित तो होता है, गुरुवचन में कोई विकार नहीं होता है। सलिलमिव महद उपजनयति, जिस प्रकार गुरु का वचन बिल्कुल निर्मल होता है वैसे पानी भी निर्मल होता है। तो जो धूर्त व्यक्ति है, जो अशिष्य है, जो शिष्य के लायक नहीं है, जो उपदेश सुनने वाला नहीं है, जो उपदेश की निंदा करता है, या जो गुरु परंपरा की निंदा कर रहा है, जिसको गुरु उपदेश से कोई मतलब नहीं है, तो वह उसके मन में वैसे ही वह शूलम अभव्यस्य श्रवण स्थितम। तो जो कान में जिस प्रकार स्वच्छ जल जाने पे भी दर्द होता है, उसी प्रकार गुरु का जो वचन है उसके कान में भी उसी प्रकार दर्द होने लगता है, जो अशिष्य है, जो धूर्त है। क्योंकि जो गुरु का वचन है वह तो बिल्कुल साफ है, एकदम निर्मल है, तो पानी भी साफ है, अगर वो कान में चला जाए तब भी पीड़ा करता है, पानी अगर गंदा है कान में चला जाए तब भी पीड़ा पीड़ा करता है। तो पानी अगर आरओ का हो या कोई प्योरीफाई हो तो कान में जाने पे वह दुख ही करता है। उसी प्रकार गुरु का जो वचन है, गुरु का जो उपदेश है, वह भी अशिष्य के कान में उसी प्रकार दुख या कष्ट पहुंचाता है। इतरस्य तो कर्ण इव शंखाभरण शंकाभरणम आनन शोभा समुदाय समुदायम अधिकतरम उपजनयति। इतरस्य तो करणा इव, जो हाथी हैं, हाथी के जो मुखमंडल पर है, हाथी के जो सूंड पर है, वो शंखाभरण, शंख है, उसमें आवरण है, जिस जो माणिक्य लगा हुआ है, जो पत्थर लगा हुआ है, उसकी जो माला उन्होंने डाली है, तो वह भी शोभायमान होता है। हाथी के मुख में वो जो पत्थरों की माला डाली गई है, आपने देखा होगा कि छोटे-छोटे रंगीन उनको किया जाता है और इस शंख उसमें टांगे जाते हैं, तो तब भी वो हाथी की शोभा बढ़ाता है, जबकि वो बहुत कठोर है। तो को गुरु का वचन भी ऐसा ही होता है, यद्यपि वो कितना भी कठोर हो, अगर वह शिष्य के कान में चला जाए तो बिल्कुल सुख से जाता है, जैसे चंद्र की किरणें जाती हैं मणि में। तो वैसे जब शिष्य होगा, सुनने वाला होगा, वह उपदेश का इच्छुक होगा, तो गुरु का वचन सुख से उसके कान में जाएगा, वह उपदेश को सुनेगा। लेकिन गुरु का उपदेश कठिन भी होगा तब भी वह सुनेगा, क्योंकि वह शिष्य है। लेकिन वही जब सरल चीज़ है, जो साफ पानी है, कान में जाने पे जैसे दर्द करता है, तो वैसा ही यह जो शंखाभरण है वह भी जब जो अशिष्य है, जो धूर्त हैं, उनके अगर उनको हम कितना भी अच्छा उपदेश दें, उपदेश बहुत अच्छे तरीके से अगर उनको भी समझाएं, तब भी उनको वह पीड़ादायक ही होगा। हरति चा अतिमलिनम अंधकारम इव दोषजातम प्रदोष समय निशाकर इव। और यह जो गुरु का उपदेश है वह प्रदोष समय निशाकर इव, जो प्रदोष के समय जैसे चांद अंधेरे को दूर करता है, प्रदोष काल होता है, प्रदोष काल के विषय में कहते हैं प्रदोषो रजनी मुखम, जो सायंकाल होता है, जैसे सूर्य छिप गया है, उसके बाद जब अंधेरा होने लग जाता है, रात्रि अपने प्रवेश प्रवेश करने लग जाती है, तो बिल्कुल अंधेरा हो जाता है। तो जब चांद आता है तो उस प्रदोष काल को वहाँ पर दूर करता है, उस अंधकार को दूर करता है। तो वैसा ही गुरु का उपदेश होता है, जो हमारी युवा अवस्था के कारण आया हुआ जो अंधकार है उसको वह दूर करता है।
गुरुपदेशः प्रशम हेतुवर्यः परिणाम इव पलि फलितरूपेण शिरसिज जालम अमलीकुर्वन् गुरुरूपेण तदेव परिणमयति। जो प्रशम हेतुवर्यः परिणाम इव, सामान्यतः जो बुढ़ापा होता है उसे कहा जाता है कि यह परिपक्व हो गया है या मैच्योरिटी उसमें आ जाती है। तो गुरु का जो उपदेश है वह वृद्धावस्था के समान ही है। उससे जो जैसे वृद्धावस्था में केश राशि जो हमारी है, जो बाल हैं, वह बिल्कुल शिरसि जालम अमली कुर्वन्, जैसे हमारे जो बाल हैं वह सफ़ेद होने लग जाते हैं। तो जब हम जवानी से बुढ़ापे की ओर जाते हैं तो बुढ़ापे में अलग से सफ़ेद बाल तो नहीं आते हैं, जो काले बाल हैं जो वही सफ़ेद होते हैं। तो वैसे ही गुरु का उपदेश होता है। जो जो शिष्य में जो विकार हैं उन विकारों को ही वह गुण रूप में परिवर्तित कर देता है, अलग से गुण नहीं डालता। अलग से गुण डालेंगे उसमें तो वो जो अवगुण है वो तो रहेंगे ही। तो जिस प्रकार से हमारे जो केश राशि है, यही जो काले बाल हैं, जो मल से जिसे जिन्हें समलम कहा गया है, जो मल से लिप्त हैं, तो वो बाद में स्वच्छ हो जाते हैं, धवल हो जाते हैं। तो यह एक प्रकार से इस इसका अर्थ यह है कि जैसे जवानी में जो अवगुण हैं, तो जो जवानी के अवगुणों को जब दूर किया जाता है गुरु के द्वारा, तो उसी प्रकार उन अवगुणों में ही गुण को परिवर्तित किया जाता है। जैसे केश राशि सफ़ेद हो जाती है, क्योंकि अलग से हमारे पास सफ़ेद बाल नहीं आते हैं, जो काले बाल हैं वही सफ़ेद होते हैं। इसी प्रकार गुरु का उपदेश भी हमें पार कराता है। इसमें कुछ समास समासिक पद आए हैं। रजनीकर गभस्तयः, रजनीकर से गभस्तयः, रजनीकर गभस्तयः इति षष्ठी तत्पुरुष समास है। शिरसिज जातं शिरसिजम इति उपपद तत्पुरुष समासः, शिरसिजस्य जालं शिरसिज जलमिति षष्ठी तत्पुरुष समासः। आनन शोभा समुदायम, आननस्य शोभा आनन शोभा इति षष्ठी तत्पुरुषः, तस्य समुदायः आनंद शोभा समुदायः तमिति षष्ठी तत्पुरुष समासः। प्रदोष समय निशाकरः, प्रदोष समये निशाकरः, प्रदोष समय निशाकरः इति सप्तमी तत्पुरुष समासः। इसमें संधि विच्छेद के कुछ पद हैं। स्फटिक मणाविव, स्फटिक मणो इव, सुखेनोपदेश गुणाः, सुखेन उपदेश गुणाः, सुखेन उपदेश गुणाः। हरित्यति मलिनम, हरति अतिमलिनम यण संधि है। प्रशम हेतु वर्यः परिणाम एव, प्रशम हेतु वयः परिणामः इव। इसमें कुछ अलंकार के जो पद हैं, अपगत मले ही इत्यस्मिन् वाक्ये, अपगत मल के जैसे वाक्य हैं। इति उप, यहाँ पे उपमय, उपमयेन सह स्फटिक मणो इति उपमानस्य अवेद धर्मस्य साम्यात् कथनात् यहाँ पर उपमा अलंकार है। गुरुवचनम इत्यस्मिन् वाक्ये गुरुवचनम इति उपमयेन सह सलिलम इति उपमानस्य अवेद धर्मस्य साम्यात् कथनात् यहाँ पर भी उपमा अलंकार है। इतरस्य इत्यस्मिन् वाक्ये इतरस्य इत्युपमेयेन सह करिणः इत्युपमानम् अवेद धर्मस्य साम्यस्य कथनात् यहाँ पर भी उपमा अलंकार है। उपमा का प्रयोग यहाँ पर कवि ने किया है। एवमेव हरति अस्मिन् गुरुपदेशे इति अस्मिन् च वाक्ये यहाँ पर भी उपमा अलंकार है। आगे कहते हैं अयमेव च अनास्वादित विषय रसस्यते काल उपदेशस्य। ये विषय भोग रूपी जो रस का आस्वादन चंद्रापीड़ आपने अभी तक नहीं किया है, अभी आप जवानी के उसमें प्रवेश किए हैं, अभी आपको राज्य से राज्य प्राप्त नहीं हुआ है, अभी आप राजा नहीं बने हैं, तो यह बहुत अच्छा उपदेश काल है जो आपको मैं उपदेश दे रहा हूँ। यदि अगर आगे आगे आप राजा बन जाते हैं, अगर आप राजा बन चुके होते तो यह उपदेश का काल उचित नहीं होता, क्योंकि उपदेश का भी काल देखना चाहिए, कब उसको उपदेश देना चाहिए। राजा बनने के बाद कोई उपदेश नहीं सुनता है, ये जग जाहिर है, ये आप आज की राजनीति में भी देख सकते हैं। और बाणभट्ट तो सातवीं शताब्दी में ये सारी जो बातें हमारे पास कह रहे हैं, यह कितनी सटीक आज भी हमारे सामने प्रस्तुत होती हैं, उसको आप देख सकते हैं। तो अयमेव चनास्वादित विषय रसस्यते काला उपदेशस्य, ये जो उपदेश का काल है, इस यह बहुत उचित समय है, इसलिए मैं आपको उपदेश दे रहा हूँ। क्योंकि कुसुम सर सर प्रहार जर्जरिते ही हृदय जलमेव गलत उपदिष्टम। कुसुम सर कुसुम सर यानी जो कामदेव के जो बाण हैं, वो जो युवा अवस्था में आपके जो कामदेव के बाणों से प्रहार से जो हृदय जर्जरित हो जाएगा, जिस प्रकार कोई वस्तु में जब हम छेद कर देते हैं तो उसमें जिस प्रकार पानी नहीं टिकता है, जैसे छन्नी होती है उसमें पानी डालेंगे तो वो बह जाता है। तो जब आप राजा बन जाएंगे, वो आपको लक्ष्मी का मद मिल जाएगा, आपको नई युवा अवस्था में आपको इतना सारा धन दौलत मिल जाएगा और इतना सारा जो विषय भोग आप करेंगे, उसमें कामदेव के बाण जब आपके हृदय को बिल्कुल उच्छेदित कर देंगे, उसमें बहुत सारे छिद्र जैसे कर देंगे, तो उस प्रकार वह जो उपदेश है वह भी उसमें वैसे ही बह जाएगा, जैसे किसी छन्नी में पानी डालने से वह पानी बह जाता है। अकारणंच भवति दुष्प्रकृतेर अन्वयः श्रुतं च अविनयस्य, क्योंकि दुष्ट स्वभाव मनुष्य को विनम्र नहीं होने देता है, यह उसकी परंपरा है। जो दुष्ट स्वभाव होती है वो अगर कोई विनयशील होना भी चाहता है तो उसको ज़बरदस्ती वह दुष्प्रकृति की ओर ले जाता है। जैसे चंदन प्रभो न दहति किम अनलः किं वा प्रशम हेतुना नपि च प्रचंड तरी भवति वाडवा नलो वारिणा। कि कहते हैं जैसे चंदन प्रभो न दहति किम अनला, जो चंदन की लकड़ी होती है अति शीतल होती है, बहुत ठंडी होती है, तो क्या वह जलती नहीं है, बल्कि वह बहुत अधिक जलती है प्रयोग में देखा जाए तो। तो उसी प्रकार कहते हैं कि अगर आप, उन्होंने पहले ही कहा कि विदित वेदितव्य से अधीत सर्वशास्त्र से आपने सारा ज्ञान देख लिया है, आपको सारा ज्ञान है, आप सबको जानते हैं, सर्वशास्त्रों को पढ़ लिया है, तो क्या जैसे चंदन का जो पेड़ है, चंदन की जो लकड़ी है, क्या वह जलती नहीं है? तो उसी प्रकार क्या जिसको ज्ञान है, जो इन चीज़ों को जानता है, जो शास्त्र को पढ़ा है, तो क्या वह दुष्ट नहीं हो सकता है? अवश्य हो सकता है। अगर वो ऐसी संगति में रहता है, उसके पास इस प्रकार की व्यवस्थाएं मिल जाती हैं, तो ये अपना आप ही उसके अंदर आना स्वाभाविक है। किम वा प्रशम हेतुनापि न प्रचंड तरी भवति वाडवा नलो वारिणा। कहते हैं समुद्र में एक वाडवा नल नाम की एक अग्नि होती है, जबकि समुद्र में जो जल है, जल अग्नि का बिल्कुल विरुद्ध है, तो जल और अग्नि का वेर है, तो जिस प्रकार अग्नि को जल बुझा देती है तो जो समुद्र में होने वाली, उत्पन्न होने वाली जो वडवानल है तो उसमें जो वो समुद्र का पानी है, वह तो तेल का काम करता है, वह तो उसमें और भी आग डालता है। उसी प्रकार यह जो युवा अवस्था है, यह तो उसमें और भी आग में घी डालने का काम करती है। जो आदमी गलत रास्ते पे जा रहा है, युवा अवस्था में जो कामदेव के जो बाण हैं, उसको लक्ष्मी का जो मद है, इस प्रकार जो उसमें आने वाले जो विकार हैं, वो तो उसमें डबल काम करेंगे। गुरुपदेशश्च नाम पुरुषाणाम अखिलम अमलम प्रक्षालनक्षमं जलम स्नानम अनुपजात पलिता दिवे रूप्यमजरम वृद्धत्वम। जो गुरु का उपदेश है, वह पुरुषाणाम अखिलम अप्रक्षालनम। जैसे सामान्य जल से स्नान करने के बाद हमारी जो गंदगी है, हमसे जो हमारे ऊपर जो गंदगी है, वह साफ होती है। लेकिन गुरु का उपदेश हमारे आत्मा में जो गंदगी है, हमारी आत्मा में जो विकार हैं, उनको साफ करता है। उसी प्रकार जिस प्रकार स्नान हमारे सच शरीर को साफ करता है, तो गुरु का उपदेश भी हमारे आत्मा और मन को साफ करता है। अनुपजात पलिता दिवे रूप्यमजरम वृद्धत्वम। जिस प्रकार कहा जाता है कि आदमी वृद्धत्व को जब जाता है तो वह वैचारिक और मानसिक रूप से परिपक्व हो जाता है, उसमें मेच्योरिटी आ जाती है। तो उसी प्रकार गुरु का जो उपदेश है वह भी उसी उसी वृद्धत्व की ओर ले जाता है, उसमें वो मेच्योरिटी भर देती है, उसमें जो परिपक्वता ला देता है, जैसे सामान्यतः वृद्धत्व में आता है। इसका मतलब ये नहीं है कि गुरु के उपदेश से आदमी वृद्ध हो जाता है या उसमें बुढ़ापा आ जाता है, क्योंकि बुढ़ापा आने का मतलब है कि उसका शरीर कमज़ोर हो गया है, वह झुक गया है और उसमें उसकी सोचने समझने की क्षमता थोड़ा, जो याद रखने की क्षमता है वो थोड़ा कम हो जाती है। लेकिन उसके जो विचार हैं वो बहुत पावन हो जाते हैं, बहुत तीव्र हो जाते हैं, बहुत अच्छे हो जाते हैं। तो उसी प्रकार गुरु का जो उपदेश है वह भी हमें उसी उसी मानसिकता से, उसी वैचारिक दृष्टि से हमें परिपक्व कर देता है। अनारोपित मेदोषम गुरुकरणम, जो मेद है, जो चर्बी है, वह हमें मोटा करती है। तो गुरु का उपदेश भी हमें मोटा करता है, लेकिन शरीर से नहीं, उसके मन से, उसके विचारों से उसको बड़ा कर देती है। जिस प्रकार सामान्य चर्बी हमें मोटा कर देती है, तो गुरु का उपदेश भी हमें बड़ा करता है, विचारों से, हमारी वाणी से हमें गुरुकरणम इति। असुवर्ण विरचनम अग्राम्यम कर्णाभरणम। जो असुवर्ण है, जो सुवर्ण से, जैसे कान के जो कवच कुंडल होते हैं, हमारे कान में जो बाली है, जो गहना है, जो झुमके हैं, वह स्त्री का एक सौंदर्य का प्रसाधन है, वह उसको ये शोभा बढ़ाता है। उसी प्रकार गुरु का जो उपदेश है वह हमारे कारणों कानों का एक शोभा बढ़ाने का एक तत्व है। यद्यपि कान किसी ने बहुत अच्छे सजा रखे हों, बहुत अच्छा उसने अपना शारीरिक स्थिति या शारीरिक स्ट्रक्चर को बहुत अच्छा स्वच्छ और साफ कर रखा हो, अगर उसका मन में कोई विकार है तो वह किसी काम का नहीं है। तो जो गुरु का उपदेश है वह भले हमें शारीरिक रूप से उस प्रकार न रखता हो, लेकिन हमारे जो जैसे आभूषण उसका काम करता है, वैसे ही कान का आभूषण का काम करता है गुरु का उपदेश। असली आभूषण वही है जो असली चीज़ें हमारी कान में चली जाती हैं। अतीत ज्योतिरालोकः नोद्वेग कर प्रजाग्रह, वह ऐसा प्रकाश है अतीत ज्योतिरालोक, जो गुरु का जो प्रकाश है वो किसी ज्योति का प्रकाश नहीं है, वह ज्योति से भी अलग प्रकाश है। जैसे ज्योति से निकलने वाला जो प्रकाश है वह तो सामान्य प्रकाश करता है, उजाला करता है, लेकिन गुरु का जो प्रकाश है, गुरु के उपदेश का जो प्रकाश है, वह हमारे मन मस्तिष्क के द्वार खोल देता है, उसमें वह उजाला करता है। नोद्वेग करा प्रजा करा, ना उद्वेग करा, जो उसका जागरण है, गुरु के उपदेश से जो जागरण है उससे उद्वेग नहीं होता है। सामान्यतः अगर हम जागते हैं, रात में जागते हैं, दिन में जागते हैं, तो हमारे में विकार आने लग जाएंगे, हमारी तबीयत खराब होने लग जाएगी ज़्यादा जागने से। लेकिन गुरु के उपदेश से जो जागरण होता है, उससे जो व्यक्ति जाग जाता है तो उसमें कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है। विशेषेण राज्ञाम, अब ये सारी चीज़ें तो ठीक हैं, ये जो गुरु का उपदेश है क्यों दिया जा रहा है, कैसा दिया जा रहा है, लेकिन सबके लिए तो अनिवार्य है ही, लेकिन विशेषेण राज्ञाम, राजाओं के लिए तो विशेष तौर से ये जरूरी है। बिरला ही तेषाम उपदेष्टारा, क्योंकि राजाओं के जो उपदेष्टार हैं, राजाओं को जो कहने वाले लोग हैं बहुत कम होते हैं। राजा के सामने कोई भी अपनी बात आसानी से नहीं रख पाता है, क्योंकि अधिका अधिकांश लोगों को राजा की हाँ में हाँ मिलाना होता है। वो जो चाटुकारिता जो लोग करते हैं वो राजा के आसपास बहुत सारे ऐसे लोग बैठे होते हैं। प्रतिशब्दक एव राजवचनम अनुगच्छति जनो भयात। प्रतिशब्दक एव, प्रतिशब्दक होता है जैसे आपने कहा वैसे ही हूबहू ध्वनि आ जाना। जैसे आप सामान्यतः किसी दूर जंगल में जाइए या गुफा में जाइए, आपकी जो आवाज़ होती है वो टकरा करके वापस आती है। तो राजवचनम अनुगच्छति जनो भयात, जो लोग हैं जो लोग हैं वो डर के कारण राजा के सामने वह वैसा ही कहता है जैसा राजा कहता है। राजा कहता है दिन में तारे हैं तो आदमी कहता है बिल्कुल हैं, तारे ही उसको नजर आ रहे हैं, उसकी बात को वह काट नहीं सकता है। इस प्रकार का उसमें भय होता है। उद्दाम दर्प स्वयथुस्थगित श्रवण विवराश्चौपदिश्यमानमपि तेन शृण्वन्ति। उद्दाम दर्प, अहंकार रूपी जो उसके अंतर्गत व्यक्ति में जो अहंकार का जो दर्द है, अहंकार उसके अंतर्गत आ गया है, राजा के अंदर जो अहंकार उत्पन्न हो गया है, तो वह किसी का किसी का भी उपदेश स्वीकार नहीं करता है। उसी प्रकार जैसे स्वयथु, कान में होने वाला जो फोड़ा है वह किसी प्रकार हमारे जो कोई ध्वनि है, कोई उपदेश है, जिस प्रकार से हम सुन नहीं पाते हैं, उसी प्रकार अहंकार रूपी जो फोड़ा उसके कान में हो जाता है, राजा के कान में जब कोई अहंकार रूपी फोड़ा हो जाता है तो वह भी किसी का उपदेश नहीं सुनता है। तेन शृण्वन्ति शृण्वन्तोपि च गज निमीलितेन अवधीरयन्तः खेदयन्ति हितोपदेशदायिनो गुरु। अगर कोई सुनता भी है, कोई राजा सुन भी ले कि चलो गुरु उपदेश दे रहा है तो कम से कम उनकी लाज रखने के लिए मैं यह उपदेश सुन लेता हूँ, लेकिन अगर वो सुनता भी है तो गज निमीलित जिस प्रकार का हाथी के जो महावत होता है उसमें अंकुश मारता है, उसको नलाता है, रगड़ रगड़ के जब हाथी को नला रहा है तो उसको अंकुश मारता है कि तूने आगे जा कर के अपने ऊपर मिट्टी नहीं डालनी है। लेकिन हाथी क्या करता है, उसकी बात को अनसुना कर देता है और सारी मिट्टी अपने ऊपर डाल देता है।
जब वह मिट्टी डाल देता है तो फिर से वह मलिन हो जाता है। तो उसी प्रकार वह जो राजा है जिसने गुरु का उपदेश सुन भी लिया है, वह उसी गज निमीलित की तरह है, बिल्कुल आंख बंद करके चला जाता है। खेदयंती हितोपदेश दायिनो गुरुन, इस प्रकार वह गुरु की आज्ञा का पालन नहीं करता है, उसकी बातों का वह उपहास कर लेता है। अहंकार दाह ज्वर मूर्छांधकारिता विवला ही राज प्रकृति अलीक अभिमान उन्माद कारणी धनानी राज्य विष विकार तंद्रा प्रदा लक्ष्मी। अहंकार रूपी जो दाह ज्वर है, अहंकार रूपी जो दाह ज्वर जो पहले भी बताया गया है, दाह ज्वर जो इसकी ऊष्मा बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी गर्मी से वह बिल्कुल प्रताड़ित हो जाता है। तो इसी प्रकार की जो दाह ज्वर है, उसकी जो मूर्छा है, उसमें जो अंधकारिता उसमें आ गई है, विवला ही राज प्रकृति। इसी प्रकार अहंकार रूपी जो दाहक ज्वर है, उससे जो बेहोशी से जो अंधकार युक्त जो धन उसके पास आ गया है, धन से जो लिप्त रहने के कारण जो अंधकार उसमें आ गया है, तो इसी प्रकार की जो राज्य लक्ष्मी है वह हानि को ही प्रदान करती है, क्योंकि उसी की, उसी राज्य की राजलक्ष्मी उसी राज्य को विवल कर देती है जिसका वह उपभोग कर रहा था। इस प्रकार की यह लक्ष्मी होती है या राजलक्ष्मी होती है। अलीक अभिमान उन्माद कारणी धनानी, या उन्माद को उत्पन्न करती है या अभिमान को उत्पन्न करती है उस धन के कारण जिससे वह राजा विवल हो जाता है। राजा विष विकार तंत्रा प्रदा लक्ष्मी, तो ये जो राज्य विष विकार है, जो विषय भोग जो विकार है, जो लक्ष्मी के आने से हुआ है, तो यह लक्ष्मी उसी का काम करती है। जिस राज्य को चलाने के लिए जो वो लक्ष्मी दी गई है उस राजा के पास, वह वहाँ पर विकार का काम करती है। उसको वह उपभोग में जब लाता है तो वह उसके अनेक विकारों का जन्मदाता बन जाती है। इस प्रकार चंद्रापीड़ विषयासक्त न हो करके गुरु के उपदेश सुन करके राजा का जो पालन करता है, उसमें राज्य की जो राजलक्ष्मी प्रसन्न होती है और वह अभ्युदय को धारण करती है। चंद्रापीड़ ने यह उपदेश सुना, यौवन स्वभाव के बारे में जब सुना तो वह उसको उसी प्रकार ग्रहण करेगा जिस प्रकार उनके गुरु उनसे अपेक्षा कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कहा है भवादृशा एवं भवंती भाजनानी गुरुपदेशान। तो जो आपके जो आपके जैसे लोग ही होते हैं जो गुरु उपदेश को ग्रहण करते हैं, क्योंकि आपने सभी शास्त्रों को पढ़ लिया है, सभी विषयों को जान लिया है, तो ज़रूरी नहीं है कि सारे शास्त्रज्ञ गुरु के उपदेश को सुनते हों, लेकिन उन्होंने उसमें वह शक्ति देखी है, उसके विनयशीलता को देखा है, तो इसलिए शुकनास उनको यह सब उपदेश दे रहे हैं। इसमें आने वाले जो सामासिक पद थे, अनास्वादित विषय रसस्य अनास्वा न आस्वादित अनास्वादित इति नए तत्पुरुष यहाँ पर समास है। आगे भी इसमें बहुव्रीहि समास और जैसे अनास्वादित विषय रसः येन सा अनास्वादित विषय रता इसी, इस प्रकार से यहाँ पर विषय बहुव्रीहि समास हुआ है। लेकिन जब अनास्वादित की बात करते हैं, न आस्वादित इति अनास्वादितः, वहाँ पर नए तत्पुरुष समास की बात हो जाती है। कुसुम शर सर जर्जरिते, कुसुम सरस्य सरा, कुसुम सरा इति षष्ठी तत्पुरुष, कुसुम का जो सर है यानी कि जो कामदेव के जो बाण है, तेन जर्जरिते, उससे जो हृदय उसका छलनी हो गया है, कुसुम सर जर्जरिते इति तृतीय तत्पुरुष समास यहाँ पर हो गया। उद्दाम दर्प स्वयस्थगित श्रवण विवराः, उद्दाम दर्प उद्दाम दर्पा इति कर्मधारय समास, उद्दाम दर्पा एवं एव अश्वयथः, उद्दाम दर्पा एव अश्वयथवः, उद्दाम दर्प दर्पा स्वयथवः इति कर्मधारय समासः। ते स्थगितानि श्रवण विवराणि येषां ते उद्दाम दर्पा स्वयस्थो स्थगित श्रवण विवराः इति बहुव्रीहि समासः। अहंकार दाह ज्वर मूर्छांधकारितः, अहंकार एव दाह ज्वर, अहंकार दाह ज्वर इति कर्मधारय समास है। तेन मूर्छा, उससे जो मूर्छा आती है, अहंकार दा, दाह ज्वर मूर्छा इति यहाँ पर तत्पुरुष समास है, तथा अहंकार दाह मूर्छांध कारिता इति तृतीय तत्पुरुष समास यहाँ पर होता है। इसमें संधि कुछ पद आए हैं, गलती उपदिष्टम, गलती उपदिष्टम, गलत उपदिष्टम, यहाँ पर यण संधि होती है। अकारणंच, अकारणम च, यहाँ पर भी परसवर्ण संधि होती है, अनुस्वार के स्थान पर पंचम अक्षर हो जाता है। अतीत ज्योतिरालोकः, अतीत ज्योति आलोकः इति। यहाँ पर अलंकार का जो विमर्श है, अलंकार के जो कुछ पद आए हैं, अलंकार के जो शब्द आए हैं, कुसुमेत्यस्मिन् जो वाक्य हैं उनमें उपमय, उपमयेन उपदिष्टम इत्यनेन उपमानस्य जलम इत्यस्य अवेधर्मस्य साम्यस्य कथनाद यहाँ पर उपमालंकार है। नेत्यस्मिन् न इति अस्मिन् वाक्ये गुरुपदेश रूपे उपमेये स्नानादि स्नानादीनाम् उपमानानां तत्तद्वैशिष्ट्यारूढ़त्वात् अधिकार रूढ़ वैशिष्ट्यरूपकम् अहंकारः तदुक्तम, उसके विषय में दर्पणकार कहते हैं अधिकार रूढ़ वैशिष्ट्यम रूपकम यत्तदेवं तत्, यहाँ पर रूपक अलंकार का उदाहरण हमें मिलता है। तो प्रिय शिक्षार्थियों, अभी हमने जाना है यौवन स्वभाव के बारे में, या युवावस्था कैसी होती है। जो महाकवि बाण हैं उनकी जो प्रसिद्ध रचना कादम्बरी है उसका एक सुकनासोपदेश एक छोटा सा अंश है, जिसमें उन्होंने सुकनास के द्वारा होने वाला जो राजा है चंद्रापीड़ उसको अपना अनुभव वो दे रहे हैं। यद्यपि वो सबको जानता है, सर्वशास्त्र को जानता है, उन्होंने पहले ही कह दिया है, तथापि वह उसको अपने अनुभवों से अवगत करा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने राज्यकाल में क्या-क्या देखा है। अब वो बूढ़े हो गए हैं, अपने पद से रिटायर हो गए हैं, अपने घर में रहे हैं, तो इससे जो चंद्रापीड़ है उनकी विनयशीलता इसमें ही दिखती है। वह कितने विनय हैं, कितने धीर गंभीर व्यक्ति हैं कि उसके बावजूद उनका अभिषेक होने वाला है, फिर भी वो वहाँ बूढ़े सुकनास के पास जाते हैं कुछ ज्ञान प्राप्ति के लिए, कुछ अनुभव प्राप्ति के लिए। इसीलिए वो कहते हैं कि आप जैसे ही लोग होते हैं जो ऐसे उपदेश को ग्रहण करते हैं। और इस प्रकार उन्होंने युवा अवस्था का जो क्या प्रभाव रहता है हमारे जी, जीवन में, जैसे गर्भ से ईश्वरता प्रभुता पा जाना, जो नया नया जो युवा अवस्था होगी, अप्रतिम रूप किसी को मिल जाए और अमानुष शक्ति किसी को मिल जाए, ये एक एक ही अनर्थ की परंपरा है, एक एक ही आदमी को विनाश की ओर ले जाता है। लेकिन ये सारी चीज़ें जिसको मिल जाए तो उसका तो कहना ही क्या है। तो यही सारी चीज़ें तो आज उसके पास मिल रही हैं चंद्रापीड़ के पास, इसीलिए वह इस विषय में अपना मत रख रहे हैं, अपना अनुभव उनको शेयर कर रहे हैं और उसको इस विषय से अवगत करा रहे हैं। धन्यवाद।